Hello दोस्तों, मैं रितेश और आपका स्वागत है all sport Adda YouTube channel पर। दोस्तों, यह चैनल आपके लिए लेकर आता है Sports से रिलेटेड सभी प्रकार की इन्फॉर्मेशन, फिर चाहे वह करंट की हो या फिर पास्ट की हो या फिर फ्यूचर की हो। दोस्तों, किसी भी खेल से जुड़ी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस हमारे चैनल को Subscribe करें। दोस्तों, हमारे चैनल द्वारा चलाई जा रही स्पोर्ट टॉप टेन क्वेश्चनों की सीरीज का ये PART-13 है। दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन जूडो खेल से संबंधित है। आपको बताना है जूडो खेल में प्रतियोगिता एरिया कितना होता है। दोस्तों, आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए सोलह इंटू सोलह मीटर, ऑप्शन बी चौदह इंटू चौदह मीटर, ऑप्शन सी पंद्रह इंटू पंद्रह मीटर, ऑप्शन डी बीस इंटू बीस मीटर। दोस्तों, आपको बताना है जूडो खेल में प्रतियोगिता एरिया कितना होता है। दोस्तों, ये, ये क्वेश्चन यूपी टीजीटी परीक्षा 2009 में पूछा गया है। दोस्तों, आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी चौदह इंटू चौदह मीटर। दोस्तों, जूडो खेल में प्रतियोगिता एरिया चौदह इंटू चौदह मीटर होता है। जूडो खेल के मैदान का आकार वर्गाकार होता है। दोस्तों, इसे हम इस प्रकार भी याद कर सकते हैं, जूडो खेल का मैदान वर्गाकार होता है। जूडो खेल के मैदान की लंबाई चौदह मीटर तथा चौड़ाई चौदह मीटर होती है, इसीलिए इसे हम वर्गाकार कहते हैं। दोस्तों, कुछ अन्य फैक्ट भी जान लेते हैं। जूडो खेल का प्रारंभ जापान से हुआ था। भारतीय जूडो संघ की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में हुई थी। जूडो खेल की प्रथम राष्ट्रीय प्रतियोगिता उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में हुई थी। और जूडो खेल के मैदान को सियाजो कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सियाजो कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन हैंडबॉल खेल से संबंधित है। आपका क्वेश्चन है, हैंडबॉल खेल क्षेत्र की माप क्या होती है? दोस्तों, आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए तीस इंटू बीस मीटर, ऑप्शन बी चालीस इंटू पच्चीस मीटर, ऑप्शन सी पच्चीस इंटू बीस मीटर, ऑप्शन डी चालीस इंटू बीस मीटर। दोस्तों, आपको बताना है हैंडबॉल खेल क्षेत्र की माप क्या होती है। दोस्तों, आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी चालीस इंटू बीस मीटर। दोस्तों, हैंडबॉल खेल क्षेत्र की माप चालीस इंटू बीस मीटर होती है।
दोस्तों, इसे हम इस प्रकार भी समझ सकते हैं, हैंडबॉल खेल के मैदान की लंबाई 40 मीटर होती है तथा हैंडबॉल खेल के मैदान की चौड़ाई 20 मीटर होती है। दोस्तों, अगर हम बात करें एडिशनल फैक्ट की तो हैंडबॉल टीम में कुल 14 प्लेयर होते हैं। कितने प्लेयर होते हैं? कुल 14 प्लेयर होते हैं, जिसमें से सात खिलाड़ी कोर्ट पर खेलते हैं, जिसमें से सात खिलाड़ी कोर्ट पर खेलते हैं तथा सात खिलाड़ी सब्स्टिट्यूट खिलाड़ी होते हैं। आपको याद रखना है। दोस्तों, आपका अगला क्वेश्चन बेसबॉल खेल से संबंधित है। आपका क्वेश्चन है, बेसबॉल की प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? दोस्तों, आपके ऑप्शन है, option A six player, option B seven player, option C nine player, option D eleven player. दोस्तों, आपको बताना है बेसबॉल की प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं। दोस्तों, यह क्वेश्चन यूपी टीजीटी परीक्षा 2010 में पूछा गया है। दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number C nine player. दोस्तों, बेसबॉल की प्रत्येक टीम में नौ खिलाड़ी होते हैं। दोस्तों, हम एडिशनल फैक्ट की बात करें तो बेसबॉल अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है। आपको याद रखना है कि बेसबॉल अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन तैराकी खेल से संबंधित है। आपका क्वेश्चन है, तैराकी के तालाब के पानी का तापमान होना चाहिए। दोस्तों, आपका बताना है कि तैराकी स्विमिंग पूल के पानी का तापमान क्या होना चाहिए। आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए तेईस डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन बी चौबीस डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन सी पच्चीस डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन डी तीस डिग्री सेल्सियस। दोस्तों, आपको बताना है तैराकी के तालाब का पानी का तापमान कितना होना चाहिए। दोस्तों, आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी चौबीस डिग्री सेल्सियस। दोस्तों, आपको याद रखना है कि स्विमिंग पूल के पानी का तापमान चौबीस डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। दोस्तों, स्विमिंग पूल से संबंधित कुछ एडिशनल फैक्ट हमें पता होना चाहिए। दोस्तों, स्विमिंग पूल की लंबाई 50 मीटर होती है तथा इसकी चौड़ाई 25 मीटर होती है। दोस्तों, हमें याद रखना चाहिए कि स्विमिंग पूल की लंबाई 50 मीटर होती है तथा इसकी चौड़ाई 25 मीटर होती है तथा स्विमिंग पूल की गहराई 1.8 मीटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन खो खो खेल से संबंधित है और आपका क्वेश्चन है, खो खो खेल में मैदान की लंबाई होती है। आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए तीस मीटर, ऑप्शन बी चालीस मीटर, ऑप्शन सी पैंतालीस मीटर, ऑप्शन डी चौंतीस मीटर। दोस्तों, आपको बताना है खो खो खेल में मैदान की लंबाई होती है। दोस्तों, आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए तीस मीटर। दोस्तों, खो खो खेल में मैदान की लंबाई तीस मीटर होती है। दोस्तों, ये क्वेश्चन यूपी टीजीटी परीक्षा उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में पूछा गया था।
इसे आपको याद रखना है। दोस्तों खो खो से संबंधित कुछ एडिशनल फैक्ट जो आपको पता होना चाहिए वो इस प्रकार हैं। दोस्तों खो खो से संबंधित कुछ एडिशनल फैक्ट इस प्रकार हैं जो आपको याद होना चाहिए। खेल खो खो में खो शब्द का अर्थ क्या है? दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि खेल खो खो में खो शब्द का अर्थ क्या है। दोस्तों खो शब्द का अर्थ है जाओ और पीछा करो। दोस्तों आपको याद होना चाहिए कि खो शब्द का अर्थ है जाओ और पीछा करो। खो खो शब्द का जनक भारत को माना जाता है। भारत में पुणे महाराष्ट्र से खो खो खेल का प्रारंभ हुआ है। और दोस्तों आपका क्वेश्चन बास्केटबॉल खेल से संबंधित है। आपका क्वेश्चन है बास्केटबॉल खेल की शुरुआत किसने की थी? दोस्तों आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए डब्ल्यू जी मॉर्गन ने, ऑप्शन बी जेम्स नाइस्मिथ ने, ऑप्शन सी चार्ल्स बुकर ने, ऑप्शन डी जे डेविड ने। दोस्तों आपको बताना है बास्केटबॉल खेल की शुरुआत किसने की? दोस्तों आपका राइट आंसर है option number B James Naismith. दोस्तों जेम्स नाइस्मिथ ने बास्केटबॉल खेल की शुरुआत की। बास्केटबॉल खेल की शुरुआत अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में डॉक्टर जेम्स ए नाइस्मिथ ने की। दोस्तों ये अमेरिका के रहने वाले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों अगला क्वेश्चन वॉलीबॉल खेल से संबंधित है और आपको बताना है वॉलीबॉल में महिलाओं के लिए नेट की ऊंचाई होती है। दोस्तों आपके ऑप्शन है option A 2.23 metre, option B 2.24 metre, option C 2.43 metre, option D 2.44 metre. दोस्तों आपको बताना है वॉलीबॉल में महिलाओं के लिए नेट की ऊंचाई कितनी होती है। दोस्तों आपका राइट आंसर है option number B 2.24 metre. दोस्तों वॉलीबॉल में महिलाओं के लिए नेट की ऊंचाई 2.24 मीटर होती है। और अगर बात करें पुरुषों की तो पुरुषों की वॉलीबॉल में नेट की ऊंचाई होती है 2.43 मीटर। दोस्तों आपको याद रखना है कि महिलाओं के लिए नेट की ऊंचाई होती है 2.24 मीटर तथा पुरुषों के लिए नेट की ऊंचाई होती है 2.43 मीटर। दोस्तों वॉलीबॉल के बारे में कुछ एडिशनल फैक्ट जान लेते हैं जो आपको पता होनी चाहिए। दोस्तों वॉलीबॉल की शुरुआत अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में विलियम जी मॉर्गन द्वारा की गई। दोस्तों यह एक ऐसा खेल है जो हाथों से खेला जाता है। वॉलीबॉल खेल के मैदान की कोर्ट की लंबाई 18 मीटर तथा चौड़ाई 9 मीटर होती। दोस्तों आपको याद रखना है वॉलीबॉल खेल के मैदान की लंबाई, आपको याद रखना है लंबाई 18 मीटर होती है तथा इसकी चौड़ाई, कोर्ट की चौड़ाई 9 मीटर होती है। दोस्तों आपको याद रखना है।
दोस्तों, वॉलीबॉल खेल में प्रयोग होने वाले जाल या नेट की लंबाई व चौड़ाई हमें पता होनी चाहिए, वो इस प्रकार होती है। जाल की लंबाई लंबाई होती है nine point five zero metre तथा चौड़ाई होती है वन मीटर, चौड़ाई होती है वन मीटर। दोस्तों, आपको याद रखना है जाल की लंबाई nine point five zero metre तथा चौड़ाई वन मीटर होती है। नेक्स्ट दोस्तों, आपका अगला क्वेश्चन है, डेविस कप किस खेल से संबंधित है? आपके ऑप्शन हैं option A hockey, option B volleyball, option C baseball, option D lawn tennis. दोस्तों, आपको बताना है डेविस कप किस खेल से संबंधित है। दोस्तों, आपका राइट आंसर है option number D lawn tennis. दोस्तों, आपको याद रखना है डेविस कप लॉन टेनिस से संबंधित है। दोस्तों, लॉन टेनिस से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रतियोगिता जो आपको याद होनी चाहिए, US Open, Australia Open, French Open, Wimbledon Championship, Federation Cup आदि लॉन टेनिस के अंतर्राष्ट्रीय स्तर के टूर्नामेंट्स हैं। दोस्तों, ये टूर्नामेंट्स आपको याद होना चाहिए। दोस्तों, अगला क्वेश्चन बैडमिंटन खेल से संबंधित है। आपका क्वेश्चन है, शटल कॉक का कुल वजन होता है। दोस्तों, आपके ऑप्शन है option A 4.65 ग्राम से 4.47 ग्राम, ऑप्शन बी 4.55 ग्राम से 4.65 ग्राम, ऑप्शन सी 4.67 ग्राम से 4.74 ग्राम, ऑप्शन डी 4.75 ग्राम से 5.50 ग्राम। दोस्तों, आपको बताना है शटल कॉक का कुल वजन होता है। दोस्तों, आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी 4.75 ग्राम से 5.50 ग्राम। दोस्तों, बैडमिंटन खेल से जुड़े कुछ फैक्ट्स आपको पता होने चाहिए, जैसे युगल स्पर्धा के लिए बैडमिंटन कोर्ट की लंबाई 44 फीट तथा चौड़ाई 20 फीट होनी चाहिए। दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि युगल स्पर्धा के लिए बैडमिंटन कोर्ट की लंबाई 44 फीट तथा चौड़ाई 20 फीट होनी चाहिए। उसी तरह एकल स्पर्धा के लिए कोर्ट की लंबाई 44 फीट तथा चौड़ाई 17 फीट होनी चाहिए। दोस्तों, आपको याद होना चाहिए कि एकल स्पर्धा के लिए कोर्ट की लंबाई 44 फीट तथा चौड़ाई 17 फीट होनी चाहिए। शटलकॉक में पंखों की संख्या 14 से 16 होती है। ये भी आपको याद रखना है कि शटलकॉक में पंखों की संख्या 14 से 16 होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दोस्तों, आपका अगला क्वेश्चन hockey खेल से संबंधित है। आपका क्वेश्चन है, hockey खेल में एम्पायर के ग्रीन कार्ड दिखाने का संकेत है। ऑप्शन ए चेतावनी, ऑप्शन बी अस्थायी निलंबन, ऑप्शन सी खेल को प्रारंभ करना, ऑप्शन डी चिकित्सा ध्यान। दोस्तों, आपका क्वेश्चन है, hockey खेल में एम्पायर के ग्रीन कार्ड दिखाने का संकेत है। दोस्तों, आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए चेतावनी। दोस्तों, hockey खेल में एम्पायर के द्वारा ग्रीन कार्ड दिखाए जाने का संकेत होता है, आपको चेतावनी दी जाती है। दोस्तों, इसे हम इस प्रकार भी समझ सकते हैं, hockey खेल में नियम अनुशासन को बनाए रखने के लिए इन कार्डों का अपना अपना अलग ही महत्व है। दोस्तों, hockey खेल में तीन प्रकार के कार्ड होते हैं, हरा कार्ड, पीला कार्ड, लाल कार्ड। दोस्तों, इन तीन प्रकार के कार्डों का अपना अलग अलग महत्व होता है। जैसे हरा कार्ड, दोस्तों जब एम्पायर के द्वारा हरा कार्ड दिखाया जाता है तो खिलाड़ी को कम से कम दो मिनट हेतु निलंबित करने के लिए चेतावनी देता है, दो मिनट के लिए। दोस्तों, जब एम्पायर के द्वारा पीला कार्ड दिखाया जाता है तो खिलाड़ी को कम से कम पाँच मिनट को निलंबित करने के लिए चेतावनी देता है। दोस्तों, जब एम्पायर के द्वारा लाल कार्ड दिखाया जाता है तो लाल कार्ड दिखाने पर खिलाड़ी को पूरे समय के लिए खेल से बाहर कर दिया जाता है। दोस्तों, इसमें पूरे समय के लिए खेल से बाहर कर दिया जाता है। दोस्तों, आपको याद रखने वाली बात यह भी है, एम्पायरों के अनुसार समय को बढ़ाया या घटाया जा सकता है। दोस्तों, इन कार्डों का एम्पायर के अनुसार इसके समय को बढ़ाया तथा घटाया जा सकता है।
Thank you दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए। दोस्तों, हमारे द्वारा किया गया छोटा सा प्रयास है, आपको हमारा प्रयास कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को subscribe करना ना भूलें। हमारे चैनल का नाम है all sport Adda YouTube channel. Thank you guys.